नमश्कर दूस्तू स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में जियां दूस्तू आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में तो चलिए दूस्तू जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर रेसलर बजरंग पूनिया ने लोटाया प्रदमशिरी प्रदानमंत्री आवास के सामने फुटपात पर रखा मेडल जया दूस्तू भारतिये कुछती महस्तंग डबल्यू फाई के चुनाव में ब्रजभुशन सरन सिंग के करीबी इनास फोगाड समयत कई रेसलर नाराज हैं ये रेसलर्स काफी समय से ब्रजभुशन के खिलाव प्रदशन कर रहे हैं इन सबी की मांग थी कि रेसलिंग फेडरेशन ओफ इंडिया के अद्धिक्षपद पर किसी महिला का होना चाहिए इस से पहले बजरंग ने सोशल मीडि पोस्ट करके इसकी जानकारी दी थी पूनिया ने प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी को चिठी भी लिखी थी पूनिया ने ये चिठी भी ट्वीटर पर शेयर की है बजरंग पूनिया ने पोस्ट के केप्शन में लिखा कि मैं अपना पदम सरी पुरुशकार प्रदान मंत्र पिजी को वापस लोटा रहा हूँ कहने के लिए बस मेरा यह पत्र है यही मेरी स्टेटमेंट है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार इडी ने सीएम अर्विंद केजरिवाल को फिर भेजा समन दिल्ली आपकारिनिती से जुड़ा है मामला जिया दोस्तो दिल्ली शराब दिंती से जुड़े मनी लोंडरिंग मामले में मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल को फिर से इडी ने शुकरुवार को समन भेजा प्रचार करने पहुंच गए थे इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार न्यू यर से पहले मनी सिसोधिया को लगा जटका अदालत ने 19 जनवरी तक बढ़ाई नयाईक हिरासत है जियां दोस्तो दिल्ली आपकारी निती से जुड़े शराब घोटाले केस में आरोपी आमादमी पार्टी के नेता मनी शिशोधिया की मुस्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है शुकरवार को दिल्ली की रावज अवन्यू कोट ने उनकी नयाईक हिरासत को फिर से बढ़ा दिया है आमादमी पार्टी नेता की हिरासत पूरी होने के बाद शुकरवार को उन्होंने दिल्ली की रावज अवन्यू कोट में पिरशी की गई थी जहां से कोट में उनकी हिरासत को 19 जनवरी तक के लिए बढ़ा दिया गया इस दोरान कोट ने आरोपी के अधिविक्ता को भी फटकार लगाई है और कहाई कि आप लोग जान पूँच कर सुनवाई में देरी करना चाहते हैं साथ ही अधालत ने इसे सोदिया समयत अन्य आरोपियों की ओर से चार्शीट के डोकुमेंट्स के जाच के मिलने के लिए सीबियाई ओफिस जाकर किये जाने के लिए कोट से 15 जनवरी तक का समय दिया है अधालत ने कहा है कि आरोपि के वकील सुबह 10 बजे 6 शाम 7 बजे तक सीबियाई के दफ्तर में जाकर डोकुमेंट्स के जाच कर सकते हैं कुट सीबियाई के जाच अधिकारी को यह भी आदेश दिया कि आरोपियों को चार्शीट की कोपी DVD फॉर्मेट में दी जाए वहीं CBI ने अधालत में अपना पक्ष रखते हुए कहा कि चार्शीट से सम्मंद्ध सभी डोकुमेंट्स सभी आरोपियों को दे दिये गए हैं अब इस मामले की सुनवाई 19 जनवरी को होगी इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी अपडेट कमर्शियल गेस सिलेंडर के दाम 49.50 रुपे घटे दिल्ली में 19 किलो वाला गेस सिलेंडर अब 1757 रुपे में मिलेगा घरेलू रसोई गेस सिलेंडर के दाम में कोई बदलाओ नहीं जिया दोस्तों ओयल मार्केटिंग कमपनियों ने शुकरवार को कमर्शियल कुकिंग गेस यानि की एल पीजी सिलेंडर जो की 19 किलो ग्राम वाला आता है उसकी कीमत 49.50 रुपे कम कर दी है इंटरनेशनल बेंच मार्क यानि के अंतरराश्ट्रियमान को में नर्मी के चलते यह कटोती हुई है इससे पहले राज के स्वामित्व वाली ओयल कंपनियों ने एक दिसंबर को कमर्शियल एल पीजी की कीमत में 20 रुपे की बड़ोतरी की थी दिल्ली में कमर्शियल एल पीजी कीमत अब 1757 रुपे हो गई है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार प्रियंका गांदी ने बजरंग पूनिया और शाक्षी मलिक से की मुलाकात कहा मोधी सरकार में हर कोई परेशान है जिना दोस्तो बिजेपी सांसद ब्रजभुशन सरण सिंग के करीबी संजे सिंग को भारतिय कुष्टी महासंग यानि के WFI का अध्यक्ष चुने जाने को लेकर विवाद जारी है इसी बीच सिंग के खिलाफ लगे योन उत्पिणन के आरोपों को लेकर विरोध प्रिशन करने में करने वालों में प्रमुख चहरा रहे बजरंग पूनिया और शाक्षी मलिक से प्रियंका गांदी ने मुलाकात की प्रियंका गांदी ने मुलाकात के बाद कहा कि मैं एक मैला होने के नाते यहां आई हूँ टोक्यो ओलम्पिक के काश्य पदक विजयता पहलवान बजरंग पूनिया ने WFI का अध्यक्ष संजे सिंग बनने के विरोध में शुकरवार को अपना पदम शिरी लोटाने का फैसला की आता उन्होंने इसको लेकर प्रदान मंत्री नरंदर मोधी को खुला लेटर भी लिखा अब दोस्तों दोनों पहलवानों से कांग्रेस की अध्यक्ष प्रियंका गांधी ने भी मुलाकात की है इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर संसदों का सस्पेंशन जंतर मंतर पर इंडिया का प्रदशन राउल गांधी बोले दो तीन युवा संसद में घुसे तो प्रदशन में लेफ्ट पार्टियां डियम के एंसीप शरत पवार गुट सपा नेशनल कॉन्फरेंस टीमसी जे एम एम आरजेडी समयत अन्य दल थे दोस्तों संसद में सुरक्षा चूक पर राउल गांधी ने कहा कि जो लोग खुद के देशबक्त होने का दावा करते हैं उनकी हवा निकल गई कांगरेस अध्यक्ष मलेकारजुन खड़िये ने कहा कि मोधी सहा ने सवीधान डेमोक्रिसी को खत्म करने का प्लान बना लिया है वहीं दोस्तों राउल गांधी ने कहा कि कुछ दिन पहले संसद भवन में दो तीन युवा कूद कर अंदर आ गए थे उन्हें कूथते हुए सब ने देखा वें अंदर आये उन्होंने थोड़ा दुवा फैलाया भाजपा के सभी सांसद भाग गए जो अपने आपको देशबक्त कहते हैं उनकी हवा निकल गई थी इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबार सिसोधिया के बाद अब संजे सिंग को भी मिला जहटका जमानत याचका हुई खारिज जिया दोस्तों दिल्ली शराब गोटाले मामले में आहमा अदमी पार्टी के राजसबा सांसद संजे सिंग को कोट से फिर बड़ा जहटका लगा है रावस एवन्यू कोट ने उन्हें जमानत देने से इंकार कर दिया मनिश शोधिया के बाद अब संजे सिंग को भी जमानत नहीं मिली है इससे पहले दिल्ली हाई कोट ने संजे सिंग की गिरफतारी और इडी रिमान को चुनोती देने वाली याचका खारिज कर दी थी संजे सिंग ने मामले को राजनिती से प जाच एजनसी ने कहा कि संजे सिंग रिश्वत वसूल ने की साजिश का हिस्सा थे उन्हें अपराद की रकम मिली थी एडी की एक और अहम दलील थी कि अपने राजनितिक रसूक और पहुच की वजह से संजे सिंग की एडी के अफसरों और दास्तावे जो तक पहुच आसान ह लियाजा जमानत पर बाहर आने के बाद वह जाच को प्रभावित कर सकते हैं इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार उन्होंने कहा कि अंदर जाना और वैल में कूदना आसान नहीं है लेकिन वे अपनी जान जोकिंग में डालते हुए ऐसा करते हैं मैं उनका समर्थभा नहीं करता और यह गलद है उन्होंने बेरोजगारी मनिपुर घटना और अन्य मुद्दे उठा EM लेकिन सवाल यहा है क कि उन्हें किस ने पास जारी किये, क्या उन सांसदों से पुछताज की जाती है, हम सरकार से जवाब की उम्मीद करते हैं। इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार। पुतिन की सहमती से हुई प्रिगोजिन की हत्या रिपोर्ट में दावा, उनकी तागत को खत्रा मानते थे, प्लैन के विंग में बम रख कर उड़ाया। जिया दोस्तो रूस के राश्पती के खिलाब विद्रोह करने वाले प्राइवेट आर्मी वेगनर के चीफ येवगेनी प्रिगोजिन को पुतिन की सहमती पर उनके ही करीबी ने मरवा दिया था। अमेरिकी अकबार वोल स्ट्रीट जनरल ने अपनी रिपोर्ट में यह खुलासा किया। रिपोर्ट के मुताबित पुतिन के करीबी और रूस के सेक्यूरिटी काउंसल के सेकेटरी निकोलई इसत्या के मास्टर माइंड थे। WSJ ने बताया कि पैत्रू शेओ कई बार पुतिन के सामने प्रिगोजिन के बढ़ते दबबे को लेकर चिंता जता चुके थे। पतनी से मारपीट का आरोप FIR हुई दर्ज। जिया दुस्तों इंटरनेशनल मोटिवेशनल स्पीकर विवेक बिंदरा के खिलाफ पतनी से मारपीट करने का मुकदमा दर्ज हुआ है। पर कई चैनल है वो लोगों को मार्केटिंग और बिजनिस के गुर भी सिखाते हैं। इसके बाद दोस्तों जुराने अगली बड़ी खबर लेकिन उससे पहले मेरी आप से चोटी से रिक्वेस्ट है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर। सेंसेक्स 241 अंक की तेज़ी के साथ 17106 पर बंद निफ्टी भी 94 अंक चड़ा आईटी और रियल्टी सेक्टर में सबसे जादा तेज़ी जियां दोस्तों अफते के आखरी कारोबारी दिन यानिकी शुकरवार को शेर बाजार में तेज़ी देखने को मिली सेंसेक्स 241 अंक की तेज़ी के साथ 17106 के इस तर बंद हुआ वहीं निफ्टी में भी 94 अंक की तेज़ी रही यह 21,394 के इस तर बंद हुआ सेंसेक्स के 30 शेरों में से 20 में तेज़ी और 10 में गिरावट देखने को मिली IT और रियल्टी सेक्टर में सबसे ज़्यादा तेज़ी रही दोस्तों बात करें निफ्टी 50 के टॉप गेनर और टॉप लूजर स्टॉक्स की रेड मेनेजमेंट से जुड़े लोगों के घरों और दफ्तरों पर भी चापा चार प्रतिशत गिरा शेर जियानुस्तो केबल और वायर बनाने वाली कंपनी पॉलिकेब इंडिया लिमिटेड के पचास से जदा ठिकानों पर इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ने चापा मारा है मीडिया रिपोर्स के मताबित आईटी डिपार्टमेंट ने यहार रेड कंपनी के मेनेजमेंट से जुड़े लोगों के घर और दफ्तरों पर की है हालांकि चापेमारी के कारणों की जानकारी अभी सामने नहीं आई है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें चापेमारी की खबरों के बाद कंपनी के शेर में 4% की गिरावट देखी गई है दो पर दो पसकर 38 मिनट पर 224 अंक गिरकर 5394 पर कारोबार कर रहा था वहीं इसका मार्केट केप गिरकर 81.01 हजार करोड रहा गया कंपनी के ग्रोध की बात करें तो बीते एक साल में इसके शेरों में 105 प्रतिशत की बड़ोतरी हुई है वहीं इस साल यह अब तक 108 प्रतिशत की बड़ोतरी कर चुका है तीन साल में कंपनी के शेर ने करीब 450 प्रतिशत का रिटन दिया है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार फ्रांस के राशपती एमिन्यूइल मेक्रो ने गनतंतर दिवस यानी 26 जनवरी 2024 समाहरों में मुख्यतिती के रूप में शामिल होने को लेकर भारत से मिले निमंत्रण पर प्रदानमंत्री मोधी का धन्यवाद दिया गनतंतर दिवस समाहरों में अब अमेर की राशपती जो बाइडेन की बजाए फ्रांस के राशपती एमिन्यूइल मेक्रो मुख्यतिती के रूप में शामिल होंगे एमिन्यूइल मेक्रो ने शुकरवार को अपने अधिकारिक एक्स हैंडल से एक पोस्ट में काहा कि आपके निमंतराण के लिए धन्यवाद मेरे प्रियम मित्र भारत के प्रदान मंतरी मोधी जी नरिंद्र मोधी जी आपके गणतंतर दिवस पर में आपके साथ जशन मनाने के लिए रहूंगा इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर सुप्रिम कोट में इस साल दायरी आजकाउं से ज़ादा का हुआ निप्टारा यह 6 साल में सबसे अधिक 52,000 फेंसले आए पिछले साल से 31 प्रतिशत फेंसले ज़ादा आए जियां दोस्तो सुप्रिम कोट ने 2023 में 52,199 मामलों को निप्टाया पिछले साल सिर्ष कोट ने 49,800 मामले निप्टाये थे दोस्तो सुप्रिम कोट ने यह जानकरी शुकरवार को प्रेस रिलीज करके ज़ारी किये यह डेटा एक जनवरी से 15 दिसंबर 2023 प्रेस रिलीज में बताया कि इस साल कोट ने पिछले साल की तुलना में 12,000 यानि की 31.13 प्रतिशत ज़ादा मामलों को निप्टाया यह पिछले 6 साल में सबसे ज़ादा है हलांकि यह नहीं बताया गया कि 6 साल पहले कितने केस निप्टाये गए थे इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार सेवी ने दिया केस सेगमेंट में शेरों की ट्रेडिंग के लिए इंस्तेंट सेटलमेंट का प्रस्ताव कंसल्टेंट पेपर जारी कर मांगे सुझाओ जिया दोस्तो शेर बाजार में ट्रेडिंग करने वाले निविश्कों को नए साल 2024 में बड़ी सोगात मिलने वाली है हालांकि यह प्रस्ता हुए केल्पिक होगा सेबी ने इंस्टेंट सेटलमेंट पर सुजाओ लेने के लिए 22 दिसमबर 2023 को कंसल्टेंट पेपर जारी किया है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार कोरोना से जेपुर में एक महीने का बच्चा हुआ संक्रमित देशबर में 24 गंटे में 641 नए मामले आए केरल में सबसे जदा 265 मामले एक की हुई मौत जहां दोस्तो कोरोना का ZN.1 वेरियंट भारत में तेजी से फेल रहा है 21 दिसमबर तक इसके 22 केस दर्ज किये गए वहीं पिछले 24 गंटे में देशबर में कोरोना के 641 मामले दर्ज किये गए है एक सक्स की मौत भी हुई है वहीं दोस्तो हेल्थ मिनिस्ट्री के मताबित देश में एक्टिव मामलों की संक्या अब 2989 में हो गई है एक दिन पहला यहां आखड़ा 269 था स्वास्ते मंत्रा लेकन उस सारकेले केरल में 2606 एक्टिव मामले है यहां देश में सबसे जादा है यहां 21 दिसंबर को कोरोना के 269 मामले सामने आए और एक मरीज की मौत भी हुई वहीं दोस्तो जेपुर में एक महीने का बच्चा कोरोना पोजिटिव मिला वहीं 22 दिसंबर को जोदपुर में 19 साल के स्टुडेंट कोरोना पोजिटिव पाए गई उसे होम आईसोलेशन में रखा गया है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार आयोध्या एरपोर्ट पर उत्रा पहला एरक्राफ्ट 30 दिसंबर को प्रदान मंतरी मोधी रेल वेस्टेशन का उद्गाटन करेंगे प्राण प्रतिश्टा में 100 प्लेन से आएंगे वी आईपी जिया दोस्तो अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिश्टा 22 जनवरी को होनी है इससे पहले 30 दिसंबर को पीम नरिंद्र मोधी अयोध्या पहुच रहे हैं पीम दो घंट अयोध्या में रहेंगे वह यहां मरियदा प्रोश्योत्तम श्रीराम आयरपोर्ट और अयोध्या रेल वेस्टेशन का उद्गाटन करेंगे इसके अलावा 3000 करोड के प्रोजेक्ट्स का सिरला न्याश और लोकारपन भी करेंगे पीम के इस दोरे के साथ प्राण प्रतिश्टा वाले दिन की तेयारियों को आगरी रूप दिया जाने लगा है दोस्तो एरपोर्ट अथरोटी के सुत्रों के मुताबित प्राण प्रतिश्टा देखने के लिए वी आईपी गेस्ट को लेकर करीब 100 प्लेन अयोध्या आएंगे शुकरवार को पहली बार अयोध्या के भगवान राम शिरी राम एरपोर्ट पर एरक्राफ्ट की लेंडिंग का ट्रायल किया गया यहां 2200 मिटर के रनवे पर एरफोर्स के एरक्राफ्ट की लेंडिंग हुई इसके बाद दूस्तो अगली बड़ी ख़बर WFI के नए अध्यक्ष संजे सिंग का पहला इंटर्व्यू बोले खिलाडियों का दबदबा था और रहेगा शाक्षी मलिक सिर्फ राजनितिक महोरा जिया दोस्तों फेडरेशन में खिलाडी होगा दबदबा था और रहेगा शाक्षी मलिक जिसे लोग अब खिलाडी नहीं रहा गए वो तो राजनितिक महरा हो गए हैं हम नहीं चाहते कोई कुस्ती छोड़े हर खिलाडी का स्वागत है शाक्षी भी अगर आना चाहती है तो और कुस्ती लड़े यह कहना है भारती कुस्ती संग के नए अध्यक्ष संजे सिंग का उन्होंने कहा कि 21 दिसंबर यानि की गुरुवार को संजे सिंग ने हर्याना की अनिता शुरणान को हरा कर WFI के अध्यक्ष के रूपे अपना पद ग्राण किया है उनके अध्यक्ष ब बंगाल पंजाब महाराष्ट और बिहार में कांग्रेस की सीटें कम होंगी जिया अनुस्तों इंदी बेल्ट के तीन बड़े राजें MP राजस्तान और 36 गर्वदासबा इलेक्षन में कांग्रेस की बुरी हार के बाद इंडिया नेशनल डवलब्मेंट इंक्लूजिव अल इसके बाद जेडियू असहद नजर आने लगी क्योंकि बियार के सीम नितिश कुमार का नाम पहले से ही PM केंडिडेट्स के लिए चल रहा है इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर करनाटक में हिजाब पर लगा प्रतिबंद हटेगा सीम सिधार मया ने दिये आदेश जियां दोस्तों करनाटक के कांगरे सरकार इजाब पर लगे प्रतिबंद को उटाने जाराई है मुख्यमंत्री सिधार मया ने शुकरवार को हिजाब पर लगे बेन को उटाने के निर्देश दिये हैं उन्होंने कहा कि हर किसी को अपनी पसंद के हिसाब की कपड़े पहनन का अधिकार हैं मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने करनाटक के स्कुलों और कोलेजों में हिजा पर लगे बेन को उटाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिये हैं कई शेक्शनिक संस्थानों में हिजाब पर प्रतिबंद लगाए गए थे इसके बाद करनाट की ततकालिन बसवराज बमई सरकार ने स्कूल और कोलेज में हिजाब पर बैन लगाने के आदेश दिये थे इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबार दिल्ली एंसियार में जी आर एपी स्टेज 3 लागू गेर जरूरी निर्मान कार्यों पर लगा बैन इन गाडियों पर भी रहेगा प्रतिबंद जिया दोस्तो दिल्ली एंसियार में केंदर की ओर से वायू प्रदूशन नियंतरन योजना के तहत ग्रेडिट रेस्पोंस एक्शन प्लान स्टेज 3 रागू कर दिया गया है इसके बाद गेर जरूरी निर्मान कार्यों पर प्रतिबंद लगा दिया गया है साती दिल्ली एंसियार में बी एस थ्री पैट्रोल बी एस फोर डीजल चार पईया वहानों पर भी प्रतिबंद लगा दिया गया है एक आदिश में कहा गया है कि दिल्ली का समग्र वायू गुनवक्ता सूचकांक शुक्रवार सुबह से ही लगातार बढ़ रहा है सुबह 10 बजे या 379 और शाम 4 बजे 409 था ग्रेंडेड रेस्पोंस एक्शन प्लान के चरण 3 के तहत प्रत स्वास्ते सेवा, रेलवे, मेट्रो, हवाय अड्डे, अंतराष्टे, बस, टर्मिनल, राजमार्ग, सड़कें, फ्लाय ओवर, ओवर ब्रीज, समय तमाम इस्ताने सुचारी रूप से चलते रहेंगे तो दोस्तो ये अतियाज की तमाम बड़ी ख़बर हैं इसके बाद दोस्तो बारी आती है आज के माइंड की उच कुशन की जी आँ दोस्तो एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सर्प्राइस गिफ्ट हमारे यूटिप चैनल की और से तो दोस्तो आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कौन से देश में सबसे ज़्यादा भुकम के जटके महसूस किये जाते हैं जी आदोस अगर आप जानते हैं कि साल भर में कौन से देश में सबसे ज़्यादा भार भुकम बाते हैं तो जल्दी से कमेंडोक्स में उस